आज की इस वीडियो का मकसद E1 reaction का मैकेनिज्म देखना है। तो हम इस रिएक्शन में उल्टे हाथ पर मौजूद एल्काइल हैलाइड से सीधे हाथ पर एल्कीन की तरफ जाएंगे। पहला स्टेप होगा लीविंग ग्रुप का निकलना। इस बॉन्ड में मौजूद इलेक्ट्रॉन्स क्लोराइड एनाइन बनाने के लिए क्लोरीन के पास आ जाएंगे और हम जानते हैं कि क्लोराइड एनाइन एक अच्छा लीविंग ग्रुप होता है। हम इस लाल वाले कार्बन से एक बॉन्ड निकाल रहे हैं तो यहाँ पर ही हमारा carbocation बनेगा। तो चलें अब कार्बन का ढांचा बना देते हैं। फिर यहाँ हम मिथाइल ग्रुप बना देंगे। लाल वाला कार्बन यहाँ पर है तो ये एक सेकेंडरी carbocation होगा। तो यहाँ इस कार्बन पर प्लस वन फॉर्मल चार्ज होगा और ये सेकेंडरी इसलिए है क्योंकि लाल वाले कार्बन से दूसरे दो कार्बन बराह रास्त जुड़े हुए हैं, तो हमारे पास सेकेंडरी carbocation मौजूद है। और अगर आप इधर देखें तो यहाँ rearrangement का इम्कान भी मौजूद है। हम यहाँ इस गुलाबी कार्बन से एक मिथाइल ग्रुप यहाँ इस पॉजिटिवली चार्ज्ड कार्बन पर मुंतकिल कर देंगे, तो यहाँ पर ये मिथाइल शिफ्ट हो जाएगा, यानी मिथाइल मुंतकिल हो जाएगा। अब यहाँ हमें मिथाइल शिफ्ट इसलिए मिलेगी क्योंकि इससे एक ज़्यादा मुस्तहकम carbocation वजूद में आएगा। तो अब इस कार्बन पर सिर्फ एक मिथाइल ग्रुप मौजूद है और हमने इस लाल वाले कार्बन पर एक मिथाइल ग्रुप मुंतकिल किया है। तो मैं इधर इस कार्बन को नुमाया कर देती हूँ। हमने इस कार्बन पर मिथाइल ग्रुप मुंतकिल किया है तो मैं इसे बना देती हूँ। इसका मतलब ये हुआ कि हमने इस कार्बन से एक बॉन्ड निकाल दिया है। ये कार्बन इधर ये वाला कार्बन है तो इस पर अब पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, प्लस वन फॉर्मल चार्ज। और इस वाले कार्बन को हल्के नीले रंग से नुमाया कर देते हैं। ये एक टर्शरी carbocation है। मैं दूसरे कार्बन को भी नुमाया कर देती हूँ। ये इस तरह, ये हल्के नीले रंग वाला कार्बन दूसरे तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है। एक यहाँ पर ये कार्बन है, एक ये कार्बन, फिर एक ये कार्बन। तो इसलिए ये एक टर्शरी carbocation है, जिसके बारे में हम जानते हैं कि सेकेंडरी carbocation के मुकाबले में ये काफ़ी मुस्तहकम carbocation होता है। हमारा carbocation इस वजह से भी ज़्यादा मुस्तहकम है क्योंकि हमारे पास पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट मौजूद है, तो ये काफ़ी मुस्तहकम carbocation है। अब इधर रिएक्शन के अमल में आने के दो रास्ते मुमकिन हैं। आपके पास यहाँ पानी मौजूद है जो कि न्यूक्लियोफाइल के तौर पर काम कर सकता है, और अगर ऐसा होगा तो आपको सब्स्टिट्यूशन प्रोडक्ट मिलेगा। लेकिन अभी हम जानते हैं कि हमें एलिमिनेशन प्रोडक्ट की ज़रूरत है। यहाँ सीधे हाथ पर हमारे पास एल्कीन मौजूद है, तो पानी यहाँ बेस के तौर पर काम करेगा और ये कार्बन से प्रोटॉन ले लेगा।
अब अगर आप यहाँ प्रोडक्ट को देखें तो इस कार्बन और इस कार्बन के दरमियान डबल बॉन्ड मौजूद है, जिसका मतलब ये हुआ कि हमें इस सीधे हाथ वाले गुलाबी कार्बन से प्रोटॉन लेना है। मैं इस कार्बन को नुमाया कर देती हूँ। हमें इस वाले कार्बन से प्रोटॉन की ज़रूरत है। हम जानते हैं कि यहाँ पर इस कार्बन से हाइड्रोजन जुड़ा हुआ होगा और पानी यहाँ पर कमज़ोर बेस के तौर पर काम करेगा। इधर पानी भी बना लेते हैं। तो ये है H2O, तो पानी ये वाला प्रोटॉन ले लेगा। ऑक्सीजन पर मौजूद इलेक्ट्रॉन्स के लोन पेयर्स यहाँ मौजूद इस वाले प्रोटॉन को ले लेंगे और फिर ये इलेक्ट्रॉन्स डबल बॉन्ड बनाने के लिए यहाँ पर हरकत करेंगे ताकि ये हमें ये वाली प्रोडक्ट दे सकें। मैं इन इलेक्ट्रॉन्स को भी नुमाया कर देती हूँ। तो ये नीले वाले इलेक्ट्रॉन्स एल्कीन बनाने के लिए यहाँ पर हरकत करेंगे। अब हम इस पूरे रिएक्शन का मैकेनिज्म दिखा चुके हैं, तो चलें अब एक दूसरे E1 reaction को देखते हैं। और इधर हमारा मकसद ये है कि हम एलिमिनेशन रिएक्शन के नतीजे में बनने वाली तमाम प्रोडक्ट्स बना सकें। यहाँ उल्टे हाथ पर हमारे पास अल्कोहल मौजूद है और हम इसे सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करवा रहे हैं और साथ में हम इस रिएक्शन मिक्सचर में हरारत भी शामिल कर रहे हैं। हम पिछली वीडियोस में भी देख चुके हैं कि जब हमारे पास अल्कोहल होता है तो सबसे पहला मरहला प्रोटॉन की मुंतकिली का होता है। अल्कोहल बेस के तौर पर काम करता है और सल्फ्यूरिक एसिड अपना प्रोटॉन दे देता है या इसे अतिया कर देता है। अब मैं यहाँ पर H positive लिख देती हूँ। हम पहले अपने अल्कोहल को प्रोटोनेट करेंगे। तो ऑक्सीजन पर मौजूद इलेक्ट्रॉन्स का एक लोन पेयर इस प्रोटॉन को लेगा जो कि सल्फ्यूरिक एसिड से आया है। तो अब इसके नतीजे में हमें जो मिलेगा इसे बना देते हैं। ये हमारी कार्बन चेन है। इस कार्बन के पास दो मिथाइल ग्रुप्स होंगे और फिर ऑक्सीजन के पास दो बॉन्ड्स और साथ में दो हाइड्रोजन भी होंगे। इसके पास अभी भी इलेक्ट्रॉन्स का एक लोन पेयर मौजूद है, लेकिन अब ऑक्सीजन के पास प्लस वन फॉर्मल चार्ज है। तो हमारे गुलाबी इलेक्ट्रॉन्स ये वाला बॉन्ड बनाने के लिए सल्फ्यूरिक एसिड से प्रोटॉन ले लेंगे। इधर इस मरहले के पहले अमल में आने की वजह ये है कि जब आपके पास अल्कोहल होता है ना, तो ये E1 mechanism के लिए एक बेहतरीन लीविंग ग्रुप बनाता है। पानी हाइड्रोक्साइड एनायन के मुकाबले में काफ़ी बेहतर लीविंग ग्रुप होता है। अब इस बॉन्ड में मौजूद इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन पर आ जाएगा और पानी यहाँ से चला जाएगा। ये चीज़ जब अमल में आ रही होती है तो हम इस लाल कार्बन से बॉन्ड ले रहे होते हैं। तो यहाँ पर हमारा carbocation बनेगा।
अगर मैं यहाँ पर अपने कार्बन का ढांचा बनाऊं, यानी कार्बन स्केलेटन बनाऊं, तो इस कार्बन से मिथाइल ग्रुप निकल रहा होगा। लाल वाला कार्बन ये वाला कार्बन है और ये एक सेकेंडरी carbocation है, चूंकि लाल वाला कार्बन दूसरे दो कार्बन के साथ बराह रास्त जुड़ा हुआ है। इन दो कार्बन को मैंने नुमाया किया है, तो ये एक सेकेंडरी carbocation है। मैं इस लाल कार्बन पर प्लस वन फॉर्मल चार्ज भी बना देती हूँ। अब हम रीअरेंजमेंट के इम्कान के बारे में सोचेंगे। क्या हम मजीद मुस्तहकम carbocation बनाने के लिए कुछ कर सकते हैं? अच्छा, तो पिछली मिसाल की तरह हमारे पास यहाँ पर मिथाइल शिफ्ट मौजूद हो सकती है। फ़र्ज़ करें कि हम ये मिथाइल ग्रुप लेते हैं और इस मिथाइल ग्रुप को यहाँ लाल वाले कार्बन पर मुंतकिल कर देते हैं। तो चलें ऐसा करते हैं। अब यहाँ इस कार्बन पर सिर्फ एक मिथाइल मौजूद है और ये मिथाइल ग्रुप इस लाल वाले कार्बन पर आ गया है। तो अब इस लाल वाले कार्बन के पास प्लस वन फॉर्मल चार्ज मजीद मौजूद नहीं होगा। प्लस वन फॉर्मल चार्ज अब इस गुलाबी कार्बन पर आ जाएगा जिसने अभी अपना बॉन्ड खोया है। तो अब फॉर्मल चार्ज इस कार्बन पर मौजूद है, ये इस वाले पर। अब ये टर्शरी carbocation है और हम जानते हैं कि टर्शरी carbocation सेकेंडरी carbocation के मुकाबले में ज़्यादा मुस्तहकम होता है। अब चूंकि ये ई वन मैकेनिज्म है तो हम जानते हैं कि कमज़ोर बेस आएगी यहाँ पर और प्रोटॉन को ले लेगी। तो इस सूरत में हम मुख्तलिफ जगह से प्रोटॉन ले सकते हैं। हम इस कार्बन से भी प्रोटॉन ले सकते हैं। मैं यहाँ अपनी कमज़ोर बेस बना देती हूँ। हमारी बेस ये वाला प्रोटॉन ले लेगी, जिसका मतलब ये हुआ कि ये इलेक्ट्रॉन्स इस फॉर्मल चार्ज से छुटकारा हासिल करने के लिए और प्रोडक्ट के तौर पर एल्कीन बनाने के लिए यहाँ पर हरकत करेंगे। तो ये एक मुमकिना प्रोडक्ट है। तो इस बॉन्ड में मौजूद ये इलेक्ट्रॉन्स हमारा एल्कीन बनाने के लिए यहाँ पर हरकत करेंगे। अब ये बताएं कि अगर मैं किसी दूसरी जगह से प्रोटॉन ले लूं तो फिर क्या होगा? मैं यहाँ पर ये प्रोटॉन बना देती हूँ। हमारी कमज़ोर बेस आएगी और इस प्रोटॉन को ले लेगी। फिर ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर बॉन्ड बनाने के लिए एक दूसरा एल्कीन बनाने के लिए यहाँ पर हरकत करेंगे। चलें अब इसकी प्रोडक्ट बना देते हैं। हमारे पास यहाँ कार्बन का ढांचा है और इस बार डबल बॉन्ड इस गुलाबी और लाल कार्बन के दरमियान बनेगा, तो डबल बॉन्ड यहाँ पर बनेगा। चले हम हल्के नीले रंग में इसे नुमाया कर देते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर डबल बॉन्ड बनाने के लिए यहाँ हरकत करेंगे।
अच्छा, तो अब यहाँ इस रिएक्शन में एक और प्रोडक्ट बनेगी। चलें अब फिर से यहाँ अपने सेकेंडरी carbocation पर चलते हैं। तो अब अगर ये रीअरेंज नहीं होगा तो आप इस सेकेंडरी carbocation से प्रोटॉन ले सकते हैं और अपनी आखिरी प्रोडक्ट बना सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ इस लाल कार्बन के बारे में सोचते हैं। अब यहाँ इस उल्टे हाथ वाले गुलाबी कार्बन के पास कोई प्रोटॉन मौजूद नहीं है, तो हम इससे तो प्रोटॉन ले ही नहीं सकते। लेकिन इस सीधे हाथ वाले गुलाबी कार्बन के पास प्रोटॉन मौजूद है, तो अगर मैं यहाँ हाइड्रोजन बना दूं तो बिल आखिर अब हमारी बेस आकर इस प्रोटॉन को ले सकती है। अब ऐसा होने पर ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर हरकत करेंगे और यूं हमें हमारा हतमी प्रोडक्ट मिल जाएगा। ये कार्बन का ढांचा है, फिर डबल बॉन्ड यहाँ है और फिर हमारे पास मिथाइल ग्रुप इस कार्बन से निकल रहे हैं। तो हल्के नीले रंग वाले इलेक्ट्रॉन्स डबल बॉन्ड बनाने के लिए यहाँ पर हरकत करेंगे। तो यहाँ हमने तीन प्रोडक्ट्स बनाए हैं। इस E1 reaction से हमने तीन प्रोडक्ट्स बनाए हैं। अब अगर हम ये सोचें कि कौन सा प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा, तो चले इसके लिए हम इन प्रोडक्ट्स की डिग्री ऑफ सब्स्टिट्यूशन यानी सब्स्टिट्यूशन की डिग्री देखते हैं। ये सीधे हाथ वाले एल्कीन पर चलते हैं सबसे पहले। तो अगर हम डबल बॉन्ड के पार इन दो कार्बन के बारे में सोचें तो यहाँ ये एक, दो, तीन और चार एल्काइल ग्रुप्स मौजूद हैं। तो ये टेट्रा सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन है, तो ये प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा बननी चाहिए। ये सबसे ज़्यादा मुस्तहकम एल्कीन है। चलें अब इसे देखते हैं। तो इस बार हमारे पास डबल बॉन्ड के पार दो एल्काइल ग्रुप्स मौजूद हैं, लिहाजा ये डाई सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन है। अब आखिर में यहाँ उल्टे हाथ पर ये मोनो सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन है, तो यहाँ पर दो कार्बन मौजूद हैं। हमारे पास एक एल्काइल ग्रुप है, इसलिए ये एक मोनो सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन है। ये हमें बगैर किसी रीअरेंजमेंट के सेकेंडरी carbocation से मिला है, तो ये सब मेजर प्रोडक्ट नहीं होगी। लिहाजा आपके प्रोडक्ट्स में कुछ फीसद बहुत मामूली सा मोनो सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन पाया जाएगा और ज़्यादातर प्रोडक्ट्स में टेट्रा सब्स्टिट्यूटेड और डाई सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन होगी, और इसमें भी टेट्रा सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन सबसे ज़्यादा या मेजर प्रोडक्ट होगी, चूँकि ये सबसे ज़्यादा मुस्तहकम है।